इसके अंग और विशेष्टाओं के बारे में सबसे पहरे हम इसका अर्थ जानते हैं जिससे इसके अंग और विशेष्टा हमें आसानी से समझ में आ जाएगी तो देखो अर्थ में क्या लिखा है लिखा है विश्टी अर्थ शास्त या सुश्म अर्थ शास्त अर्थ विज्ञान की वह शाका है जिसमें अर्थ शास्र के छोटे छोटे भागो या विशिष्ट कयू का अध्यन किया जाता है उधारन के रूप में दिया है जिसे एक फर्म का अध्यन, एक उध्योग का अध्यन या एक व्यक्ती का अध्यन व्यष्टी अर्थ शास्र के अंदर किया जाता है एक्जामपल से समझते हैं जैसे हमारी अर्थ विवस्ता में यहाँ पर कितने उद्योगे चार उद्योगे अगर मैं केवल एक उद्योग का अध्यन करती हूँ कि एक उद्योग से कितना उत्पादन किया जाता है उत्पादित की गई वस्तों का कितना उभोग होता है मतलब लोगों द्वारा उसका कितना उभोग होता है कितना उसको कंज्यूम किया जाता है और इस उध्योग से कितनी आयप्राप्त होती है अर्थ विवस्ता में इस एक उध्योग का कितना योगदान है तो ये हो जाता है व्यष्टी अर्थिशास और अगर मैं इन बाकी के तीनों उद्योगों का भी अध्यन करती हूँ एक साथ इन चारों का अगर मैं एक साथ अध्यन करूंगी के चारों की मिला के इतनी राष्टी आई है चारों का मिला के इतना उत्पादन है चारों का मिला के इतना उभोग किया गया तो वो समष्टी अर्थिशास हो जाता है और अगर मैं इन चारों का अलग अलग इंडिवीज्वल हाना अलग अलग रूप से अध्यान करती हूँ तो यह हो जाता है यहाँ पर व्याष्टी अर और अगर मैं इन सभी परिवारों का सभी उद्योगों का एक साथ अधियन करती हूँ कि मद्धिप्रदेश में कितने परिवार रहते हैं कितने मकान हैं उन सबका अधियन एक साथ हो जाता है जिसे जन्गर्णा वगेरा हो जाती है ठीके तो वहां हो जाता है समस्टी अर्थि मतलब समश्टी के अंक़र प्रतिनिदीत हुख करते हैं यह यह दियाते हैं करें जह को पूरी इकोनोमि पर प्रभाव परता हैं यह समश्टी अर्तिशास का प्रतिनिदीत užर्थ हो करें आगे लिखा है वेश्टी अर्थशास को अन्य नामों से भी पुकारा जाता है जैसे से कीमत सिद्धान भी कहते हैं, मुल्य सिद्धान भी कहते हैं कीमत तथा उत्पादन का सिद्धान तथा सामानी अर्थशास के नाम से भी से जाना जाता है सुश्मा अर्थिशास के साथ साथ कीमत सिद्धान, कीमत रो मुल्य एक्षी होता है कीमत तता उत्पादन का सिद्धान और सामानी अर्थिशास इन नामों से भी से पुकारा जाता है तो आप याद अपना कभी अब्जेक्टिव में पूछ लिया जाए कि सुष्ма अर्थिशास का एक उपनाम बताओ या क्या सुष्ma अर्थिशास को कीमसिद्धान भी कहते हैं सत्य या असत्य ऐसे किसी भी तरीके से हमें पूछ सकता है तो मैं हर एक बात को बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है अब देखते हैं सरल परीभाशा, सरल परीभाशा का मतलब होता है कि एक इसको छोटे से अर्थ में किस तरीके से परीभाशित या बताया गया है तो लिखा है सुश्म अर्थशास आधूनिक आर्थिक विश्लेशन की वह शाका है जिसमें व्यक्तिगत आर्थिक इकायों के आर्थिक व्यवारों का अध्यन किया जाता है मतलब कि individual one person की unit व्यक्ति का तिकायों का अध्यन या एक firm का अध्यन एक परिवार का अध्यन की एक व्यक्ति अर्थ व्यस्ता को कैसे प्रभावित कर रहा है एक व्यक्ति का कार्य अर्थ व्यस्ता को कैसे प्रभावित कर रहा है ठीके उसके आर्थिक व्यवार जैसे उसके क् एक उद्योग एक परिवार अर्थिवस्ता को कैसे प्रभावित करती है इस बात का अध्यल हमें व्यष्टी अर्थिशास से पता चल जाता है ठीके अब देखते हैं व्यष्टी अर्थिशास के अंग यहां व्यष्टी अर्थिशास के में तीन अंग बताए गए हैं कौन- उभोकता व्यभार या मांग का सिद्धान उभोकता व्यभार या मांग का सिद्धान अब उभोकता कौन होता है जो किसी वस्तू की मांग करता है कि हाँ मुझे कार चाहिए मुझे साइकिल चाहिए मुझे बाइट चाहिए तो ये मांग क्या है मांग एक प्रभावपूर कि आज अपन बैटे जाते वहां किसी की देखते हैं कि मुझे भी एसी बाइक चाहिए तो प्रभावित होकर इच्छा जागरत होती हैं एन हम पैसा होना हमाइज में होना चाहिए पैसा है कि अगर उस चीज को आप ले लोगे तो यहाँ पर हुजाती है मांग तो पहला इसका अंग है उबोक्ता व्यवार या मांग का सिध्धान जिसमें बताया गया है कि इस सिध्धान में यह इसपष्ट किया जाता है कि उबोक्ता अपनी अधिक्तम संतुष्टी के लिए अपनी आयको बिन बिन उपयोगों में किस प्रकार प्रयूप करता है मुल्य एवं मांग का संबन इस सिध्धान की मूल बाते मतलब उबोक्ता के व्यवार को बताया गया है कि कि किसी वस्तू की मांग उबोक्ता अपनी बजट या अपने पास जो पैसा होता है उसके आधार पर किस तरीके से करता है क्योंकि हम पढ़ रहें कि वेश्टे अर्थिशास में छोटे-छोटे भागों का अध्यन किया जाता है तो यहां बताय गया है कि एक विक्ति के पास जिसे एक हजार रुपए है तो वो एक हजार रुपए को किन-किन चीजों में खर्च करके अपनी मांग को पूरा करेगा या अपने आपको संतुष्ट करेगा ठीक है सेकंड इसमें लिखा है उत्पादक व्यवार या पूर्थि का सिद्धान पूर्थि मतलब अर्थ व्यवस्ता में एक निश्चिस समय पर अर्थ व्यवस्ता में जिस चीज की अवशक्ता है उसका उत्पादन करके उसकी भरपाई करना तो ऐसे पूर्थि कोन करता ह उत्पादक कौन होता है वस्तू को बनाने वाला ठीक है तो देखते हैं क्या लिखा है लिखा है इस सिद्धान्त में यह इसपष्ट किया जाता है कि किसका उत्पादन किया जाए मतलब किस वस्तू को बनाया जाए और जो वस्तू बनानी है उसकी quantity क्या रखी जाए कितना उस पाते मतलब कि कीमत और पुर्ती दोनों का इसमें अध्यन किया जाता है उत्पादक व्यभाल या पुर्ती के सिद्धाध्म में ये बताए जाता है कि प्रतेक उत्पादक का उद्देश होता है कि वह अधिक सद्धिक लाब कमाए तो ऐसा लाब कमाने के लिए वह किस को बनाए जिस वस्तु के अर्थियोस्ता में जरुरत हो जिस वस्तु की डिमांड की जारी है जिसका रूची फैशन हो लोगों को अबोकता को वह चीज बनाए जया लेकिन कितनी मात्रा में बनाए जिससे उसको नुकसान न हो बलकि फायदा हो अगर जादा बना ले और लोगों को पसंद न आए तो उसको नुकसान हो जाए तो कैसे वो अपना बैलेंस बनाए इस बात का अध्यन होता है यह सिद्दान इस बात की व्याख्या करता है कि व्याख्या मतलग बताता है कि बाजार में माम एवं पुर्ती की शक्तियों के पारस परीक संबंद वारा वस्तु का मुल्य कैसे नरदारीत होता है अर्थशासर्यों का विचार है कि यह सिद्धान्त व्यष्टी अर्थशास का सबसे महत्वपोन अंग है इससे हम व्यष्टी अर्थशास का यंतर भी कह सकते हैं व्यष्टी अर्थशास का यंतर है कीमत विशलेशन मुल्य का निर्धारन कैसे होता है या व्यष्टी अर्थशास किसका विष्टलेशन करता है तो मुल्य मतलब कीमत का तो यहां बताया गया है कि व्यष्टी अर्थशास में मांग और पुर्ती के आधार पर किसी वस्तू का मुल्य निर्दाइत होता है और हमें मालूम है कि मांग और पूर्ती को लेकर वस्तू का मुल्य निर्दाइत होता ही है साथ ही साथ उस वस्तू को बनाने में जितना कच्छा माल लगता है जितनी लागत आती है उस आधार पर भी तो हम वस्तू का मुल्य निर्दाइत करते हैं जैसे example से देखो, जैसे कोई वस्तु यहाँ पर कितनी रुपे की है? 50 रुपे की है, 50 रुपे की कोई वस्तु है, यहाँ पर मैं price लिख देती हूँ, उसकी quantity मतलब मात्रा कितनी है, उस वस्तु की यहाँ पर 100, और डिमान मतलब उसकी मांग खरीदने वाले लोग यहां पर कितने है दोसू 50 रुपे की कोई वस्तू है 100 मात्रा उसकी मेरे पास है और 200 लोग खरीदने के लिए है एक एक व्यक्ति को भी वस्तू जाए तो वस्तू कम पड़ जाएगी 100 लोगों के लिए और उत्पादित करने पड़ेगी तो ऐसी कंडिशन में हम क्या करेंगे वस्तू की कीमत को बढ़ा देंगे जिससे मांग कम हो जाएगी तो मैं इसकी कीमत जैसे यहां पर 80 रुपे कर दूँगी तो जब वस्तू मैंगी हो जाती है तो हम खरीदना क्या करते हैं कम कर देते हैं हम क्या कहते हैं जैसे भाव कम होंगे हम उस वस्तू को खरीद लेंगे और इसके वर्परित यदि किसी वस्तू की कीमत यहां 40 रुपे है और उसकी क्वांटिटी कितनी है पचास और खरीदने वाले लोग किते हैं 20 किसी वस्तु की कीमत 40 रुपे है हाना और मात्रा कितनी उसकी 50 लेके इसको खरीदने वाले लोग किते हैं 20 तो ऐसी कंडिशन में यहाँ पर क्या है स्टोक जादा लेकिन खरीदने वाले कम तो ऐसी कंडिशन में मैं इस 40 रुपे की कीमत क्या कर दूँगी 20 रुपे कर दूँगी जिससे सस्ती लगेगी लोगों को ये और इसकी पूर्ती मतलब इसकी क्या होगी डिमांड होने लगेगी लोग इसको अधिक सर्दी खरीदने ल व्यक्तिगत इकायो का अध्यन होता है इसके शैत्र के बारे में बताया गया इसका शैत्र छोटा होता है या बड़ा होता है और साती बताया गया है इसमें मुल्य निर्दारन किसी वस्तू की कीमत की साधारपन एदायत होती है एक करके हम चारु को समझेंगे पहले हम समझ अजेंगे व्यक्तिगत इकायव का अध्यन। लिखा है व्यस्टी- अर्तिशास में हम उन व्यक्तिगत आये हैं। व्यक्तिगत उत्पादन, व्यक्तिगत उभो की व्याख्या करते हैं, जिनका संबन समुहों ये व्यापारिक इस्तितियों से नहीं है, मतलब व्यष्टी अर्थशास में हम व्यक्तिगत इकायों का अध्यन करते हैं, उन लोगों को उन परिवारों को उन फर्मों का अध्यन करते हैं जो समू में नहीं है जो सिंगल है फिर अगला लिखा है छोटे चरू का अध्यन सुश्म अर्थशास के अंतरगत छोटे छोटे चरू का अध्यन किया जाता है इनमें हुए परिवर्तन का प्रभाव संपून अर्तिविवस्ता पर नहीं पड़ता एक व्यक्ति के आये और उबोक का संपून अर्तिविवस्ता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता यदि एक परिवार में किसी प्रकाय की कोई कमी व्रद्धी है तो संपून अर्तिविवस् उधारन भी लिखा है कि एक उपबोक्ता का उपबोक्स अंपुन अर्थियोस्ता को प्रभावित नहीं कर सकता ठीक है अगला है मुल्य निर्धारन सुष्म अर्थशास में मांग और पूर्ति के आपसी संबंदों के आधार पर विभीन वस्तों के व्यक्तिकत मुल्य किया जाता है एक-एक को लेकर चला जाता है सभी को लेकर नहीं चला जाता है इसलिए इसका शेत्र छोटा होता है तो लास्ट में निशकष निशकष लिखना बहुत जरूरी होता है फ्रेंस यह हमारा एक नंबर बढ़ाता है इसका मतलब ही होता है कि हमने जिन बातों के ब दिखा है कि उप्यूक तो वनी सुश्म अर्तिषास की विशेश्टा क्या दारिकों, कह सकते हैं कि सुश्म अर्तिषास पुर्णत व्यक्तिगत वियाख्या पर आधारी थे इंडि वीजुल one person per हो क्या है depend है कि इसमें व्यक्तिगत इकाईयों का व्यक्तिगत form उद्यो परिवार का अध्यान होता है ठीके friends अब इसके earth, अंग, विशेष्टा किसी भी बात को लेकर कोई भी doubt होता है तो doubt को mind में नहीं रखना है doubt को दूर करने के लिए comments box दिया गया है जिसमें लिखकर doubt को दूर करना है thanks for watching this video bye bye